हेलो गाईज कैसो आप सब तो भाई आजम एक ऐसे इंसान के बारे में बात करने वाले जिसको आप थमनेल में देखके समझ गए होगे बाकि तब भी नहीं पेचाना तो तुमारा भाई बताएगा ये इंसान कौन है तो भाई तुमारे को बता दू इनके पास अभी तक इंडिया का most expensive car collection है मतलब की अभी तक का ऐसा most expensive car collection है जो की शायद मुकेश हमानी के पास तक नहीं है तो भाई इतना expensive car collection होने के बाद भी अभी नोने कुछ दिन पहले ही एक और new car भी purchase करी है जिसकी जो value है वो है 12 करोड रुपीज बाकी भाई इस वीडियो को आप end तक देखना आपको इस इंसान का नाम और ऐसी कौन सी car purchase करी है जो की इंडिया की most expensive car है उसका नाम भी बता हूँ आप बाकी भाई अगर आप मेरी वीडियो first time देख रहे हो तो आपको बता दूं कि इस दीदी का दूर दूर तक कोई मतलब नहीं है इस वीडियो से ये तो बस आपका अभी तक मन लग रहा है इसलिए थी बाकी अगर तब भी आपको इस वीडियो इस पर कहीं न कहीं तो देखी लिए होगी और अगर नहीं देखी तो पहले आप देख ली समझे कुछ नहीं न तो अब सुनो तो ये भाई हाइदराबाद से हैं जो की एक सोचल मीडिया इंफ्लेंसर हैं एक बिजनसमैन हैं और एक कार एंथियोसिस्ट भी हैं जिनके पास इंस्टरग्राम पर मोर देन 3 लेक से भी उपर फोलोवर्स हैं तो भाई इनके पास अभी तक वान आफ दी बिगेस्ट कार कलेक्शन हैं इंडिया में और इनकी कार कलेक्शन में मोर देन 20 प्लस लगजिरियस कार्स हैं जिसमें की दो रोल सोरेस, तीन लैंबोरगिनी, तीन फरारी, एक मुस्टैंग, दो मर्सेडीज बेंस और भी बहुत सारी, तो भाई नसीर खान के इतना बड़ा कार कलेक्शन होने के बाद भी, अभी कुछ दिन पहले इन्होंने अपनी कार कलेक्शन में एक और नई सूपर कार एड़ करी है, जिसका नाम है मैकलेरेन 765 LT स्प अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि ऐसी क्या बात है, कार ही तो परचेस करी है, तो भाई जितने भी कार लवर्स हैं, वो सारे समझ गए होंगे, बाकी तब भी बता दू, जो मैकलेरेन 765 LT स्पैडर सूपर कार है, वो इंडिया की मोस्ट एक्सपेंसिव सूपर कार है, तो भाई इतनी महंगी कार परचेस करना ही बहुत बड़ी बात हो जाती है, जिसकी वज़ा से वो कार परचेस करके आज नसीर खान हैडलाइन्स में है, तो सही मैर, हीूज कंग्रेशन्स है उनको इतनी प्यारी सूपर कार परचेस करने के लिए, तो भाई अगर वीडियो झाल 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 झाल